ओम्शंति 7th February 75 अव्यक्तवानी संतुष्टताही संपुरुनता की निशानी है। सर्व आत्माओं के प्रती स्नेह जगाने वाले सर्व हितकारी शिव बाबा बोले। सभी इस समय अपनी फीचर्स और फ्यूचर को जान सकते हो। जितना जितना समय के समीप जा रहे हो, समय के प्रमान अपनी संपुरुनता की निशानिया अनुभव में आती है। सम्पुरुनता की मुख्य निशानिया कोन सी है। आत्मा सम्पुरुनता को पा रही है। यह मुख्य किस बात में सबको अनुभव होता है। मुख्य बात यह है कि ऐसी आत्मा सदा स्वयम से सर्व सब्जेक्ट में संतुष्ट रहने का अनुभव करेगी और साथ साथ अन्य आत्माएं भी उनसे सदा संतुष्ट रहेगी। तो संतुष्टता ही संपुरुनता की निशानी है। जितना जितना सर्व आत्माओं की संतुष्टता का आशिरवाद वसुक्ष्म सेंस्निह तथा सहयोग का हर समय रेस्पॉंस मिले। इससे समझो कि इतना संपुरुनता के समीप आये है। कमाल इसमें हैं कैसे भी संसकारों वाली असंतुष्ट रहने वाली आत्मा के संपरक में आये। वह भी संपरक में यह अनुभव करे कि मैं अपने संसकारों के कारण ही असंतुष्ट रहती हूँ। लेकिन इन विशेश आत्माओं में मेरे प्रती स्नेह वसहयोग की वह रहम दिल की शुबभावना सदा नजर आती है। अर्थात वह अपनी ही कमजोरी महसूस करे। वह कंपलेंट यह न निकाले कि यह निमित्त बनी हुई आत्माएं मुझ आत्मा को संतुष्ट नहीं कर सकती। सर्व आत्माओं द्वारा ऐसी संतुष्ट मनी का सर्ट्पिकिट प्राप्त हो। तब कहेंगे कि यह संपुर्णता के समीप है। जितनी संपुर्णता भरती जाएगी उतनी ही सर्व आत्माओं की संतुष्टता भी बढ़ती जाएगी। सर्व को संतुष्ट करने का मुख्य साधन कोन सा है? हर एक ने बताया, यह सब बाते भी आवशक तो है, यह सब बाते परिस्तिती में प्राक्टिकल करने की है, मुख्य बात यह है कि जैसा समय, जैसी परिस्तिती, जिस प्रकार की आत्मा सामने हो, वैसे अपने को मोल्ड कर सक अपने स्वभाव और संसकार के वशिभूत न हो। स्वभाव अत्वा संसकार ऐसे अनुभव में हो जैसे स्तूल रूप में, जैसा समय बैसा रूप, जैसा देश बैसा बेश बनाया। ऐसा सहेच अनुभव होता है। ऐसे अपने स्वभाव संसकार को भी समय के अनुसार परिवर्तन कर सकते हो। कोई भी सक्त चीज मोल्ड नहीं हो सकती है। कड़े संसकार भी समय प्रमान मोल्ड नहीं कर सकते। इसलिए ऐसे इजी संसकार हो की जैसा समय वैसे बना सके। यह प्राक्तिस होनी चाहिए। संकल्प भी न आएं कि मेरे में भी कोई संसकार है, कोई स्वभाव है। जो अनादी आदी संसकार है वही स्वरूप में हो। संसकारों का परिवर्तन अनादी काल से है। अर्थात चक्र में आने से ही परिवर्तन में आते रहते है। तो आत्मा में संसकार परिवर्तन का एटोमेटिकली अभ्यास है, कभी सतो प्रधान, कभी सतो, रुजो वतमो संसकार समय प्रमान बदलते ही रहते हैं। अब जब की नौलिजफुल हो, उचे से उची स्टेज पर पार्ट दारी बन, पार्ट बजा रहे हो, पावर्फुल भी हो, ब्लिस्फुल भी हो, सर्वशक्तिवान, वर्से के अधिकारी भी हो, तो स्वभाव संसकार को समय प्रमान वशेवा प्रमान, किसी के कल्यान के प्रती वश्वयम की उन्नती के प्रती परिवर्तन करना अती सहज अनुभव हो, यह है विशेश आत्माउं का अंतिम विशेश पुर्शार्थ, ऐसे पुर्शार्थ के अनुभवी हो, ऐसे संपुर गोल्ड बन गए हो। इससे अपने नंबर को चेक कर सकते हो, वह अपने संगम युगी भविश्य रिजल्ट को जान सकते हो। खुशबाच वाला नहीं, किनारा करने वाला नहीं, संपरक में आते हुए, संबंद में रहते हुए, स्वयम ही अपना संपरक, संबंद बढ़ाते, सफलता मुरद बने, तब नंबर आगे ले सकते हैं। बेहत के मालिक का बेहत से संबंद चाहिए न, वह कैसे होगा, चांस मिलता नहीं, लेकिन हर कार्य के योग्य, स्वयम की योग्यताए, स्वतही निमित्त बना देती है। इस वर्ष में ऐसी विशेश्ता दिखलाओ, जैसे साकार बाप की विशेश्ता देखी। हर एक के दिल से यह आवाज निकलता रहा हमारा बाबा, चाहे पचड माल हो, फिर भी हमारा बाबा, यह अनुबव हर आत्मा का रहा, ऐसे सर्व विशेश आत्माओं के प्रती, जब तक सर्व आत्माओं द्वारा, यह स्नेह का व अधिकार का, अपने पन की आवाज न निक तब तक समझो कि विश्व के मालिक पन के तक्तनशीन नहीं बन सकते, ऐसे सफलता की निशानी दिखाई दे, हर एक अनुबव करे कि यह विशेश आत्माओं विश्व कल्यान के प्रती है, यह है संपुर्णता की निशानी, अच्छा ओम शंति